नमस्कार साथियों, मैं महेश कुमार आपका MK classes study hub पर स्वागत करता हूं। आज दोस्तों फिर हाजिर हूं आपके साथ। आज मैं आपके लिए Reasoning की क्लास लेके आया हूं और हम लोग Reasoning में पढ़ रहे हैं Coding decoding, और इस Coding decoding का आज हम लोग का छठवां सेक्शन है और इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे Common coding decoding और Words to words. तो आज हम लोगों की क्लास छठवीं क्लास है और हम लोग की Coding decoding चल रहा है। चैप्टर जो Reasoning में चल रहा है वो कौन सा चल रहा है? Coding decoding, coding decoding. और आज हम लोग इसमें दो टॉपिक को कवर करेंगे और वो दोनों टॉपिक कौन कौन से हैं आपके। पहला तो है आपका Common coding decoding और दूसरा जो टॉपिक है आपका वो है words to words. Okay, words to words. आज हम ये दोनों टॉपिक कवर करेंगे। ओके, तो इनके जो क्वेश्चन बनते हैं वो भी आपके रेलवे के एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम में, यूपी SSSC के एग्जाम में, या फिर वो बैंक का एग्जाम हो, सभी एग्जामों में पूछे जाते हैं इनके क्वेश्चन। तो आज हम लोग इन दोनों टॉपिक पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं common coding decoding. Common coding decoding तो हम आपको क्या क्या करवाए हैं। एक तो आपको मैं बताया हूं letter to letter, letter to letter, ये पहला टाइप मैंने बताया था। और दूसरा मैंने आपको बताया है letter to number, letter to number. दो टॉपिक मैंने कवर किया है आपको, ठीक है। आपका ये दो टॉपिक कवर हो गया, ठीक है। इसको मैंने टाइप फर्स्ट में कराया था और टाइप सेकंड में कराया था, और ये आपका टाइप थर्ड हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा फोर्थ। ओके, उसके बाद आपका दो रह जाएगा, एक रह जाएगा लेटर टू सिंबल और एक रह जाएगा बाइनरी Coding decoding, ठीक है। ये दोनों मैं एक साथ करवाऊंगा आपका, और कुछ ऐसे होते हैं प्रतिबंधों पे आधारित क्वेश्चन होते हैं, वो भी मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। और साथियों, चैनल पे मेरे पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अभी तक नहीं किए तो प्लीज कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो शेयर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप जोड़िए, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक आपका होगा Common coding decoding और इसके क्वेश्चन को हम कैसे पुट करते हैं, तो चलिए देखेंगे। ओके, तो ये आपकी क्लास छठवीं है और इस क्लास छठवीं में हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, Common coding decoding.
Okay, common coding decoding. चलिए, है तो इसका एग्जाम्पल 16, ये 60वां नंबर का एग्जाम्पल है, ठीक है। यदि किसी सांकेतिक भाषा में ध्यान से समझेंगे, पिट NAE ने टॉम को apple is green, apple is green, Pete ने टॉम को एप्पल is green कहा जाता है, ने फॉर हो का जो अर्थ है उसको क्या कहा जाता है, ग्रीन एंड व्हाइट। हो टॉम का, हो टॉम का जो अर्थ है इसका मतलब है SHIRT shirt is white, WHIT। तो आपको बताना है, इस तरह से इनको कोड दिया है, तो बताइए एप्पल का कोड क्या होगा, एप्पल का कोड क्या होगा, एप्पल का कोड बताना है आपको। किसका कोड बताना है, एप्पल का कोड बताना है। अब आप देखिए, मतलब यहां पे जो आपका एप्पल है, ये यहां पे एप्पल है, इसका कोड क्या होगा, इसका कोड क्या होगा, पिट होगा, ने होगा, टॉम होगा, ठीक है। अब एप्पल को हम कैसे बताएं कि एप्पल का कोड क्या होगा, तो अब आपके पास कॉमन वाली बात होती है, हम केवल और केवल किस पे बात कर सकते हैं, कॉमन से इनको कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे मुझे क्या बताना है, केवल मुझे बताना है कि भाई एप्पल का कोड क्या होगा। अब एप्पल का कोड ज्ञात करने के लिए इज का और ग्रीन का कोड बाहर हो जाए, मतलब इन तीनों में से पिट ने टॉम का अर्थ जो है एप्पल is green है, ठीक है। अब पिट का मतलब एप्पल है, या ने का मतलब एप्पल है, या टॉम मतलब एप्पल है, किसका अर्थ है मुझे नहीं पता, ठीक है। तो चलिए आप ध्यान से देखिएगा, ये आपकी फर्स्ट लाइन है और ये आपकी थर्ड लाइन है। अब फर्स्ट लाइन और थर्ड लाइन में देखेंगे कॉमन क्या है, यहां पे देखेंगे is common है और यहां पे भी आपका is common है। पहली लाइन और तीसरी लाइन में देखेंगे इज के अतिरिक्त और कुछ कॉमन है नहीं ना, पहली लाइन में और अंतिम लाइन में। और यहां पे देखो, यहां पे आपका टॉम और यहां पे भी आपका टॉम, ठीक है, ये ए है जो ओ है ये, ठीक है, ए नहीं है। यहां पे टॉम और यहां पे भी टॉम है आपका, ठीक है, ए ही तो है।
ओके, अब देखो इज का मतलब क्या हो गया कि इज का मतलब हो गया, इज का मतलब हो गया टॉम। इसका मतलब कि एप्पल का कोड टॉम नहीं होगा, एप्पल का कोड टॉम नहीं होगा। अब आगे देखेंगे, इसका तो काम हो गया, कैसे मुझे पता चला, कॉमन देख के। इज यहां पे है, इज यहां पे है, यहां पे टॉम है, यहां पे भी टॉम है, तो टॉम और टॉम यहां पे कॉमन है, तो यहां पे पहली लाइन और तीसरी लाइन में क्या कॉमन है, is common है, तो आपका इज का कोड क्या हो जाएगा, टॉम हो जाएगा। क्लियर। अब आगे देखेंगे, अब देखो एप्पल का कोड आपको ज्ञात करना है। अब देखो एप्पल कहीं पे है कॉमन, कहीं पे है नहीं, लेकिन हाँ देखो यहाँ पे, आप यहाँ पे देखो ग्रीन और यहां पे आप देखो ग्रीन, पहली लाइन का तीसरा शब्द और दूसरी लाइन का पहला शब्द ग्रीन है, ठीक है। इसका मतलब पहले और दूसरी में क्या कॉमन है आपका, ग्रीन है। कॉमन मतलब उभयनिष्ठ, जो दोनों में हो। तो यहां पे आपका ग्रीन है और यहां पे भी आपका क्या है, ग्रीन है। तो अब इसमें देखो पहली और दूसरी लाइन में देखेंगे क्या कॉमन है, यहां पे ने है और यहां पे भी आपका क्या है, ने है, यहां पे भी ने है और यहां पे भी ने है। इसका मतलब कि ग्रीन का जो कोड होगा, ग्रीन का जो कोड होगा वो क्या होगा, ने होगा। तो फिर बचा मेरे भाई क्या, एप्पल आपका बचा, एप्पल बचा, तो एप्पल का कोड क्या बन जाएगा, एप्पल का कोड बन जाएगा आपका पिट। एप्पल का जो कोड बनेगा वो क्या बनेगा, पिट बन जाएगा। एप्पल का जो कोड बनेगा वो क्या बन जाएगा, पिट। एप्पल का जो कोड बनेगा वो क्या बन जाएगा, पिट। तो आपका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, राइट आंसर आपका पिट हो जाएगा। क्लियर। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। इस तरह से हम Common coding decoding के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं और भी क्वेश्चन करवाऊंगा जिससे मतलब आपके कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए, जो डाउट है वो दूर हो जाए। ओके, चलिए ये पहला क्वेश्चन मतलब कि 60 नंबर का क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पल है, ठीक है। तो समझने की कोशिश कीजिएगा आप, ठीक है। चलिए अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे ही मैं क्वेश्चन कराऊंगा आपको। अगला क्वेश्चन है इसका Common coding decoding का, लिखूंगा बोर्ड पे, थोड़ा से टाइम लगेगा। ओके, आपको बोर्ड पे भी दिखाई पड़ रहा होगा ना स्क्रीन पे। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, ऐसे ही दिखाएंगे आपको क्वेश्चन, एक सेकेंड। यदि किसी सांकेतिक भाषा में गुड्डा बुका का अर्थ है क्लियर वाटर, क्लियर वाटर। अगला है पिन गोल का अर्थ है overcast, overcast sky, overcast sky. Pin safe पिन सेफ बुका का अर्थ है, पिन सेफ बुका का अर्थ है क्लियर ब्लू स्काई। ओके, और आपको किसका कोड बताना है? ब्लू का। किसका कोड बताना है? ब्लू का कोड बताना है। ओके, तो ये आपको बताया गया कि गुड्डा बुका का अर्थ भाई क्लियर वाटर है, पिन गोल का अर्थ ओवरकास्ट स्काई है, ये एक ही में है, ठीक है, ये स्काई अलग है, ओवरकास्ट अलग है। पिन से बुका का अर्थ है क्लियर ब्लू स्काई। तो आपको किसका कोड बताना है? आपको बताना है ब्लू का। किसका कोड बताना है? ब्लू का कोड बताना है। तो अब देखो ब्लू आपका यहां पे है, ये आपका ब्लू है। अब ये बताओ तीसरी लाइन में जो ब्लू है क्या कहीं पे कॉमन है? कहीं है कॉमन? नहीं। अब देखो स्काई यहां पे है, स्काई यहां पे है और यहां पे है स्काई। दूसरी लाइन और तीसरी लाइन में स्काई है। तो ये बताइए आप, क्या स्काई कॉमन है? है, क्योंकि स्काई और कहीं है नहीं और स्काई के अतिरिक्त और कुछ कॉमन है नहीं पहले और दूसरी और तीसरी लाइन में। तो आप क्या करोगे, यहां पे स्काई कॉमन है तो दूसरी लाइन और तीसरी लाइन में हम देख लेंगे क्या कॉमन बन रहा है। तो आपका पिन कॉमन बन रहा है, पिन के अतिरिक्त कुछ कॉमन है नहीं ना। तो इसका मतलब कि जो आपका स्काई है, स्काई का जो कोड बना वो क्या बना? पिन बन गया। स्काई का कोड कितना बन गया? पिन बन गया। ओके, इसका मतलब इस वाली लाइन से स्काई का काम खत्म हो गया। अब हम देखेंगे क्लियर। क्लियर देखो यहां पे है और पहली लाइन में है क्लियर। क्लियर आपका फर्स्ट लाइन में है और आपकी आखिरी लाइन में तीसरी लाइन में है क्लियर। तो यहां पे क्लियर के अतिरिक्त और कुछ है नहीं, तो क्लियर यहां पे और यहां पे दोनों में क्या है? कॉमन है। और पहली लाइन और अंतिम लाइन में देख लेंगे क्या कॉमन है आपका। तो पहली लाइन और अंतिम लाइन में बुका कॉमन है आपका। क्या कॉमन है? बुका आपका क्या है? कॉमन है। तो फिर यार बचा आपका क्या मेरे भाई? तो सेफ बचा आपका, ठीक है। क्या बचा आपका? अब ये जो बुका है ये किसका है? क्लियर का। क्लियर का आपका क्या बना? बुका। क्लियर का क्या बना आपका? बुका। तो फिर अब जो ये सेफ बच रहा है, ये जो सेफ बच रहा है, यहां पर मैं लिख देता हूं, यहां पे ये किसका बन जाएगा? ये बन जाएगा आपका ब्लू का। किसका बन जाएगा? तो ब्लू का हो जाएगा। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? सेफ हो जाएगा, जो आपके विकल्प में है। ओके, ये आपका आंसर है। डाउट किसी को प्लीज कमेंट में बताइए मुझे, और वीडियो कैसे लग रही है आपको, ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ये भी मुझे आप कमेंट में बताएंगे। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन कराते हैं आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला है 786 का जो अर्थ है वो है give me apple, give me apple. अगला है 958, 958 का अर्थ है ईट ग्रीन एप्पल। और अगला है 645, इसका जो अर्थ है गिव ग्रीन फ्रूट। ठीक है, और आपसे पूछ किसका रहा है, आपसे पूछ रहा है कि जो मी है, मी के लिए कौन सी संख्या उपयुक्त होगी, मतलब मी के लिए कौन सी संख्या होगी, मी के लिए, ये आपसे पूछ रहा है मी के लिए क्या होगा। और मी है आपका कहां पे, ये। इसका मतलब ये हुआ कि गिव और एप्पल, गिव और एप्पल को मैं हटा दूं, गिव और एप्पल को मैं हटा दूं, गिव और एप्पल को मैं हटा दूं तो मुझे मी का कोड पता चल जाएगा। और गिव और एप्पल हटेगा कैसे, हम देखेंगे यहां पे कहीं पे कॉमन हो तो हट सकता है। तो आप देखिएगा गिव कहां पे है, गिव आपका यहां पे है, ये आपका गिव यहां पे है और गिव आपका यहां पे है फर्स्ट लाइन में। तो अब आप सोचो गिव के अतिरिक्त और कोई शब्द है कॉमन? नहीं। तो यहां पे देखेंगे क्या कॉमन बन रहा है, यहां पे 6 कॉमन बन रहा है आपका, 6 कॉमन बन रहा है। इसका मतलब कि जो आपका गिव है, गिव का तो फिर क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। इसका मतलब कि मी के लिए तो 6 अब बिल्कुल नहीं होगा, किसके लिए होगा, गिव के लिए होगा। अब बचा 7 और 8। अब आप देख लीजिएगा एप्पल हट जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। तो दूसरी लाइन में आप देखेंगे, दूसरी लाइन में आप देखिएगा एप्पल यहां पे है और पहली लाइन पे भी एप्पल है आपका, और यहां पे देखेंगे यहां पे 8 है और यहां पे भी 8 है, और बचा अब आपका क्या, 7। तो 7 फिर किसके लिए हो जाएगा, 7 तो फिर मी के लिए हो जाएगा। तो आपका जो राइट आंसर होगा, आपका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, 7 होगा। You will be correct answer 7। Okay, 7 आपका सही आंसर होगा, उत्तर होगा। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे हैं। तो Common coding decoding के जो क्वेश्चन करते हैं हम लोग ऐसे ही करते हैं। तो प्लीज अगर समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करके बताएंगे, कुछ क्वेश्चन मैं आपके लिए और करवाऊंगा ऐसे ही। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ऐसे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। 1 + 2 + 3 का अर्थ है these are boys.
These are boys. 1 + 3 + 4 का अर्थ है बॉयज are naughty. 1 + 4 + 5 का अर्थ है naughty is naughty boy sing. यहां पे बॉयज है कुछ जगह और कुछ जगह बॉय है, तो इसके लिए आप बिल्कुल परेशान न होंगे कि एलिमेंट एक ही जैसे हैं, ठीक है। तो इसमें आपको बताना क्या है, इसमें नॉटी का जो नंबर है, नॉटी का जो नंबर है वो किसके कौन सा होगा, ठीक है। नॉटी का जो नंबर होगा वो किसके लिए हो, कितना होगा, नॉटी के लिए कितना नंबर यूज किया गया है, ये चीज बताना है आपको। ओके, तो आप बताएंगे नॉटी के लिए कितना नंबर यूज हुआ है, कौन सा नंबर यूज हुआ है, ये चीज आपको बताना है। ओके, चलिए देखेंगे। अब आपका नॉटी यहां पे है, ओके, और नॉटी आपका यहां पे भी है, दो जगह नॉटी है, लेकिन उसके अतिरिक्त आप देखिए बॉयज यहां पे भी है, बॉयज यहां पे भी है और बॉयज यहां पे भी है। तो सबसे पहले हम बॉयज का क्या करते हैं, बॉयज का कोड हम निकाल सकते हैं, बॉयज का कोड निकाल सकते हैं किसके अकॉर्डिंग। तो आप पहली लाइन को आप देखेंगे और अंतिम लाइन को देखेंगे। बॉयज के अतिरिक्त और कुछ है नहीं कॉमन यहाँ पे, और यहाँ पे देख लेंगे एक आपका है, यहाँ पे भी एक है। इसका मतलब कि जो बॉयज का कोड बना, जो बॉयज का कोड बना वो कितना बना, एक बना। बॉयज का कोड कितना बना, एक। ओके, तो बॉयज का कोड तो आपका बाहर हो गया। अब आपका क्या बचा, नॉटी। इसका मतलब 4 नंबर या फिर 5 नंबर होगा। और नॉटी यहां पे भी है, नॉटी यहां पे भी है, तो 4 नंबर यहां पे है और 4 नंबर यहां पे। बिल्कुल इजी का है कि क्वेश्चन। तो यहां पे आपका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, 4 बनेगा। तो नॉटी के लिए कितना हो जाएगा आपका राइट आंसर, 4 हो जाएगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आपको समझ में आ रहा है बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए, तो नॉटी का जो कोड होगा वो कितना होगा, 4। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप। अगला सवाल है, अब देख लेंगे हम लोग Common Coding decoding तो हो गया, अब हम देख लेते हैं Words to words, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और जिनके कोड नहीं मिलते हैं, जैसे कि कोड ना मैच करे तो वहां पे आइदर are की कंडीशन हो जाती है, जैसे मान लो कि उसका कॉमन ही ना मिले तो फिर दो हो जाते हैं आपके, ठीक है। तो देखिएगा प्रैक्टिस में हम आपको करवा देंगे, ठीक है। तो हम लोग इसको देख लेंगे आप Words to words, ठीक है। अगला टाइप का है ये आपका Words to words, ठीक है। इसका आपको मैं एग्जांपल यहाँ पे क्वेश्चन लगवा देता हूं, यहाँ पे आप क्वेश्चन लगा दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे, और मैं थोड़ा सा करा लूंगा आपको क्वेश्चन, तो आपको दिखाई दे होगा ना। चलिए पहला आपका क्वेश्चन है इसका, मतलब कि इसमें का एग्जाम्पल जो है आपका, जैसे कि इसमें कहा गया है, पहला क्वेश्चन मतलब इसमें है आपका जो क्वेश्चन, एक सेकंड थोड़ा से, कि यदि नारंगी को मक्खन कहा जाए, नारंगी को क्या कहा जाए, मक्खन कहा जा रहा है। क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, मक्खन को साबुन कहा जाता है, मक्खन को साबुन कहा जा रहा है, साबुन को स्याही कहा जा रहा है, साबुन को स्याही कहा जा रहा है, स्याही को क्या कहा जा रहा है, स्याही को शहद कहा जा रहा है, और शहद को क्या कहा जा रहा है, शहद को लाल कहा जा रहा है। तो बताना है कि कपड़े की धुलाई, कपड़े की जो धुलाई होगी वो किस चीज से होगी, कपड़े की धुलाई किससे होगी, ये चीज आपको बताना है। देखो, नारंगी को मक्खन कहा जा रहा है, मक्खन को साबुन कहा जा रहा है, साबुन को स्याही कहा जा रहा है, साबुन को क्या कहा जा रहा है, स्याही कहा जा रहा है। मतलब हम लोग जो कपड़े की धुलाई करते हैं वो साबुन से करते हैं। किससे करते हैं? साबुन से। कपड़े की धुलाई हम किससे करते हैं? साबुन से करते हैं। लेकिन साबुन को क्या कहा जा रहा है? साबुन को तो स्याही कहा जा रहा है ना, साबुन को क्या कहा जा रहा है? स्याही। तो इसका मतलब हम अपने कपड़े को स्याही से धुलेंगे। साबुन को क्या कहा जा रहा है? स्याही कहा जा रहा है। देखो, नारंगी का मक्खन कहा जा रहा है। जैसे अभी आपसे पूछा जाता कि संतरा किस कलर का होता है, ठीक है, तो आप कहते हैं मक्खन। क्यों? क्योंकि संतरे का जो रंग होता है नारंगी होता है। जो भी हो, जो भी कलर आपका नारंगी है वो आपका क्या होगा? मक्खन होगा, ठीक है। जैसे मक्खन है, जैसे कहा जाए कि रोटी में हम क्या लगा के खाएंगे, तो रोटी में हम लोग क्या खाते हैं, ब्रेड वगैरह में क्या लगा के खाते हैं, तो ब्रेड वगैरह में हम लोग मक्खन लगा के खाते हैं। बट लेकिन मक्खन को क्या कहा जा रहा है, तो मक्खन को तो हम साबुन कह रहे हैं ना, मक्खन को क्या कह रहे हैं, मक्खन को तो हम साबुन कह रहे हैं। तो साबुन को हम रोटी में लगा के खाएंगे, साबुन को हम रोटी में लगा के खाएंगे, ठीक है। उसी तरह से साबुन को क्या कहा जा रहा है, तो साबुन को स्याही कहा जा रहा है, साबुन को क्या कहा जा रहा है, स्याही कहा जा रहा है। तो फिर कपड़े हम किससे धुलाई करते हैं, कपड़ों की धुलाई हम किससे करते हैं, तो साबुन से करते हैं। तो साबुन को फिर क्या कहा जा रहा है, स्याही कहा जा रहा है। तो कपड़ों की धुलाई हम किससे करेंगे, तो कपड़ों की धुलाई हम साबुन से नहीं बल्कि किससे करेंगे, स्याही से करेंगे। तो आपका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, आपका राइट आंसर क्या होगा, स्याही होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन है आपका, नंबर लग रहा होगा आपको, हाँ 67 नंबर देखेंगे एग्जाम्पल। जैसे इसमें लिखा क्या है, क्वेश्चन नंबर 67 देखेंगे आप, मतलब एग्जाम्पल 67 देखेंगे। अब इस तरह से मैं टाइप नहीं कर पाया तो ये तो एक बुक से लिया हूं ये क्वेश्चन, ठीक है। यदि आग को पानी कहा जाता है, आग को क्या कहा गया है, पानी, आग को पानी कहा गया है, ध्यान से समझेंगे, आग को क्या कहा गया है, पानी। और पानी को क्या कहा गया है, हवा। पानी को क्या कहा गया है, हवा। और हवा को क्या कहा गया है, भोजन।
हवा को क्या कहा गया? भोजन। भोजन को क्या कहा गया है? भूख। भोजन को क्या कहा गया है? भूख। और भूख को प्यास। भूख को क्या कहा गया है? प्यास। प्यास को तपिश, प्यास को तपिश, और तपिश को ठंडक, तपिश को ठंडक। तो पूछ रहा है आपसे कि प्यासे को किस चीज की जरूरत होती है। तो अब ये बताइए, जो प्यासा होता है, प्यासा जो होता है तभी इसको ठंडा कहा जा रहा है। तो आप हम स्क्रीन पे देखेंगे, वैसे लिख दिया हूं यहाँ पे, ठीक है। तो प्यासे को तपिश कहा गया और तपिश को क्या कहा गया? ठंडक। तो ये बताइए, इसमें जो आपसे पूछ रहा है क्या कह रहा है? कह रहा है कि प्यासे को किस चीज की जरूरत होती है। तो प्यासा जो होता है उसको पानी की जरूरत होती है। प्यासे को किस चीज की जरूरत पड़ती है आपको ये बताना है। प्यासे को किस चीज की जरूरत होती है? तो प्यासे को तो भाई पानी की जरूरत होती है। कोई किसी को प्यास लगी हो, जैसे गर्मी चल रही है, तो यहाँ पे प्यासे को क्या जरूरत होगी? पानी की जरूरत होगी। तो मुझे पानी चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या कहा गया है? पानी को हवा कहा जाता है, जैसे आग को पानी कहा जाएगा। जैसे मैं कह दूं कि भाई जो भोजन हमारा है वो किससे बनता है? तो आग जला के बनता है ना खाना। जैसे या आप गैस पे ही बनाएंगे तब भी तो उसमें लौ निकलेगी, आग निकलेगी, या चूल्हे पे बनाते हैं तब भी उसमें आग या लौ की जरूरत पड़ती है। तो आग जैसे सपोज मान लो, या फिर कहते हैं जैसे कि जो आग वगैरह लग जाती है, आग लग जाती है तो इसका मतलब पानी लग गया है उसमें, ऐसा हम कह सकते हैं। तो आग का मतलब क्या होगा, यहाँ पे आग का कहीं पे यूज हो रहा है तो उसका मतलब हम पानी समझेंगे। और कहीं पे पानी की जरूरत है कि कहीं पे अगर हमें पानी कहना है तो हम वहां पे हवा कह सकते हैं। ये कोड है, जैसे आप पहले से बता के रखो मैं पानी मांगूंगा तो आप हवा, मतलब हवा कहूंगा तो आप पानी समझेंगे। तो लोग उसमें डाउट वाली Coding की बात होती है कि जैसे पानी को यहाँ पे हवा कहा गया है, ठीक है। जैसे किसी को प्यास लगी तो कहे मुझे हवा दे दीजिए, तो आपको समझना होगा कि भाई पानी की बात कर रहा है वो, ठीक है। कोड है ये, हम लोग Coding decoding पढ़ रहे हैं। या फिर किसी को जरूरत है, जैसे हवा, कोई व्यक्ति गर्मी में आया और उसको कूलर चलाना है, बोले भाई थोड़ा सा हवा चला दो, थोड़ा सा हवा की जरूरत है, या फैन चला दो, तो आप कहोगे भोजन दो, ठीक है। भोजन अगर कहेंगे तो फिर हम हवा समझेंगे। तो इसकी मीनिंग है, अलग अलग कोड है इसके। उसी तरह से प्यासे को यहाँ पे पानी की जरूरत होगी, लेकिन यहाँ पे पानी को क्या कहा जा रहा है? हवा। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? हवा होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। इसमें कुछ नहीं करना होता, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे भी जाते हैं, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज मैं इतना ही रखता हूं। अगला जो आपका टॉपिक होगा वो होगी बाइनरी थ्योरम से होगी, बाइनरी परमेश होगा, coding decoding, binary coding decoding हम लोग करेंगे। और एक टॉपिक हम लोग बाइनरी Coding decoding पे ही करेंगे, और उसमें हम लोग ये भी कर लेंगे लेटर टू सिंबल के क्वेश्चन जो होते हैं बाइनरी Coding decoding पर ही कर लेंगे, ठीक है। तो आज मैं इतना ही रखता हूं, और प्लीज अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अपने सभी साथियों में शेयर भी कीजिए। और वीडियो कैसे लगी और कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में बताइए, ठीक है। तो आज मैं इतना ही रखता हूँ, और अपने घर पे रह के अच्छी सी पढ़ाई कीजिए, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, फिर बाइनरी Coding decoding कराते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। तो आज मैं इतना ही रखता हूँ। जय हिंद, जय भारत।